फ्रेंड्स, welcome है हमारे GS India YouTube channels पे। आज हमने ANM और GNM and BSc nursing AIIMS से रिलेटेड वो सारे क्वेश्चन सिलेक्ट किए हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं और आने वाली परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। फ्रेंड्स, ऐसे ही हम सात वीडियो बनाएंगे जिस पे हम ANM और GNM, BSc nursing, AIIMS officers से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस सिलेक्ट करेंगे जो एग्जाम में पूछे जाएंगे और जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। हमारे अगले वीडियो पाने के लिए फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम कुछ दिनों बाद टेस्ट सीरीज भी शुरू करेंगे जिस पे हम ANM और GNM, BSc nursing competitive exam के लिए टेस्ट सीरीज स्टार्ट करेंगे। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें टेस्ट सीरीज का हिस्सा बनने के लिए। Thank you friends. चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, Nursing दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? Nursing दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? कब मनाया जाता है? बारह मई को मनाया जाता है। Nursing दिवस फ्रेंड्स बारह मई को मनाया जाता है। ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्म दिवस पर मनाया जाता है फ्रेंड्स। ये सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर दिवस कब मनाया जाता है? डॉक्टर दिवस फ्रेंड्स एक जुलाई को मनाया जाता है। डॉक्टर दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है। ये सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डॉक्टर दिवस कब मनाया जाता है? एक जुलाई को मनाया जाता है। ये फ्रेंड्स थे डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की याद में मनाया जाता है। ये पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री थे और महात्मा गांधी के दोस्त भी थे। जो डॉक्टर दिवस फ्रेंड्स मनाया जाता है एक जुलाई को, ये डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की याद में मनाया जाता है। डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की याद में मनाया जाता है। क्वेश्चन ऐसे आता है कि एक जुलाई को डॉक्टर दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की याद में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, गर्भाव-, गर्भावस्था की युवा अवधि में जिसमें गर्भवती को प्रातः उबकाई, उल्टियाँ, मॉर्निंग सिकनेस होने लगती है, जैसे उसको उल्टियाँ महसूस होती हैं, वो कौन से महीने होते हैं फ्रेंड्स? वो पहले चार महीने होते हैं। वो पहले चार महीने होते हैं। गर्भावस्था की युवा अवधि में जिसमें गर्भवती स्त्री को उल्टियाँ या मॉर्निंग सिकनेस महसूस होती है, तो वो कौन से महीने होते हैं फ्रेंड्स? पहले चार महीने होते हैं। वो पहले चार महीने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आर एच नेगेटिव, ये वी ई का मतलब है आर एच नेगेटिव मदर, मतलब माँ को प्रसव के बाद यह जरूर देना चाहिए। क्या जरूर देना चाहिए? कौन सा इंजेक्शन? एंटी डी का इंजेक्शन जरूर देना चाहिए फ्रेंड्स। इस पे क्या होता है, जब माँ का आर एच नेगेटिव होता है और बेटे का आर एच पॉजिटिव होता है, तब ये एंटी डी इंजेक्शन दिया जाता है फ्रेंड्स। और ये giving birth before within sorry within seventy two hours, बहत्तर घंटे के अंदर दिया जाता है ताकि शिशु की मृत्यु ना हो जाए, इसलिए ये एंटी डी इंजेक्शन दिया जाता है। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बच्चों को इंक्यूबेटर में क्यों रखा जाता है? बच्चों को इंक्यूबेटर में क्यों रखा जाता है? आंसर है फ्रेंड्स, बच्चे को जो तापमान होता है उसको सामान्य बनाए रखने के लिए, उसका मॉडरेट टेम्परेचर बना रहे, उसका टेम्परेचर घटे बढ़े ना, एक जैसा टेम्परेचर रहे, इसलिए उसे इंक्यूबेटर में या वार्मर में रखा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, गर्भावधि जब क्विकनिंग होती है तो कौन से सप्ताह होते हैं फ्रेंड्स? जब गर्भावधि क्विकनिंग होती है तो 16 से 20 सप्ताह होते हैं, 16 से 20 सप्ताह होते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा फ्रेंड्स, गर्भस्थ शिशु की जो प्रथम हलचल जो पहचानते हैं उसको फ्रेंड्स क्या कहते हैं? क्विकनिंग कहते हैं। इसी को कहते हैं क्विकनिंग। जब क्या होता है, माँ के पेट के अंदर गर्भावस्था में बच्चा जब प्रथम हलचल करता है उसको क्विकनिंग के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? क्विकनिंग टर्म होता है, क्विकनिंग टर्म के नाम से जानते हैं। और वो अवधि जो फ्रेंड्स होती है 16 से 20 सप्ताह होती है। कौन से? 16 से 20 सप्ताह तक जब वो क्विकनिंग करता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, इक्कीसवें गुणसूत्र का संबंध किससे होता है फ्रेंड? किससे होता है? डाउन सिंड्रोम से होता है। ये एक तरह का दोष होता है गुणसूत्र में। क्रोमोसोम कितने पाए जाते हैं फ्रेंड्स? 46 पाए जाते हैं। मनुष्य में कितने क्रोमोसोम पाए जाते हैं? 46 पाए जाते हैं, 46 पाए जाते हैं, छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं टोटल। और इनमें जो फ्रेंड्स इक्कीसवें गुणसूत्र होता है, जो क्रोमोसोम्स होता है, वो डाउन सिंड्रोम होता है। ये एक प्रकार का दोष होता है, ये एक प्रकार का दोष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, जन्म के तुरंत बाद बच्चा और माँ को एक साथ रखने की रखने को क्या कहते हैं? बच्चे और माँ को जब एक साथ रखा जाता है उसको फ्रेंड्स क्या कहते हैं? रूमिंग कहते हैं। उसके लिए जो टर्म यूज किया जाता है, बच्चे और माँ को जब एक साथ रखा जाता है उसको रूमिंग इन कहते हैं, रूमिंग इन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, कौन सा हार्मोन दूध निकालने के लिए उत्तरदायी है फ्रेंड्स? कौन सा हार्मोन? ऑक्सीटोसिन हार्मोन से ये माँ के स्तन से स्रावित होता है फ्रेंड्स। और एक क्वेश्चन केबीसी में पूछा गया था, माँ अपने बच्चे को प्यार करती है या किस करती है, दूध पिलाने के लिए राजी हो जाती है, क्यों? ये क्या कारण है इसका फ्रेंड्स? उसके लिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स माँ के स्तनों से स्रावित होता है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स की वजह से ये फ्रेंड्स मस्तिष्क से निकलता है ये हार्मोन्स, और माँ क्या करती है, अपने बच्चों को इसीलिए प्यार करती है ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से, और इसी वजह से वो अपने बच्चे को दूध पिलाती है और दूध निकालने के लिए भी ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, गर्भावस्था में कैल्शियम की आवश्यक दैनिक मात्रा कितनी होनी चाहिए फ्रेंड्स? जो गर्भावस्था में महिलाएं रहती हैं फ्रेंड्स, उनकी जो दैनिक मात्रा होती है कैल्शियम की, उनको कितना कैल्शियम लेना चाहिए प्रतिदिन? उनको 1.5 ग्राम, इसका मतलब डेढ़ ग्राम उनको कैल्शियम डेली लेना चाहिए। कैल्शियम के जो अच्छे स्रोत क्या क्या हैं फ्रेंड्स, वो है दूध में अच्छा कैल्शियम पाया जाता है, दूध में अच्छा कैल्शियम पाया जाता है, और विटामिन सी इसका अच्छा सेवन जो करते हैं उसमें भी कैल्शियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 28 सप्ताह के गर्भ फेटस का भार कितना होता है फ्रेंड्स? जब 28 सप्ताह का बेबी हो जाएगा उसका भार कितना होता है फ्रेंड्स? टू पॉइंट जीरो के जी, इसका मतलब दो किलोग्राम होता है, टू के जी होता है, दो किलोग्राम होता है, दो किलोग्राम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड, निषेचन फर्टिलाइजेशन इंग्लिश में कहते हैं कि शुक्राणु स्पर्म का जीवन काल कितना होता है फ्रेंड्स? अड़तालीस घंटे होता है, फोर्टी एट आवर्स। कितने घंटे? अड़तालीस घंटे होता है। जो फर्टिलाइजेशन के लिए जो स्पर्म लिए जाते हैं, शुक्राणु का जो जीवन काल होता है वो कितना होता है? अड़तालीस घंटे होता है। अड़तालीस घंटे के बाद क्या होता है? वो खत्म हो जाता है या मर जाता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, यौनारंभ की आवश्यक आयु कितनी होती है? यौनारंभ की आवश्यक आयु कितनी होती है? बारह से चौदह साल। यौनारंभ जब स्टार्ट होता है फ्रेंड्स तो उसकी जो एज होती है वो कितनी होती है? बारह से चौदह साल के बीच में, बारह साल से स्टार्ट हो जाता है, बारह साल के बाद फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं एग्जाम में। गर्भावस्था के दौरान रक्त में सांद्रता बढ़ जाती है, इसका कारण क्या है फ्रेंड्स? कोलेस्ट्रॉल होता है। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल जब फ्रेंड्स अधिक मात्रा में बॉडी में हो जाता है तो इससे फ्रेंड्स हृदयघात रोग हो जाता है, हार्ट अटैक भी आ जाता है इससे। और जो कोलेस्ट्रॉल जो ज़्यादा पाया जाता है, जो तेल को कई बार पकाया जाता है या बनाया जाता है, उसी तेल में, उसी तेल को बार बार यूज किया उस पर कोलेस्ट्रॉल बन जाता है फ्रेंड्स। और क्या होता है, ये जो अंडा होता है, अंडे की जर्दी में भी कोलेस्ट्रॉल सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए सभी लोग सलाह देते हैं कि अंडे की जर्दी को ज़्यादा ना खाया जाए, क्योंकि उस पर अधिक मात्रा में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है और ये हार्ट अटैक के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, छत्तीसवें सप्ताह पर गर्भ का भार कितना होता है? यहाँ पर गर्भ होगा, गर्भ का भार कितना होता है छत्तीसवें सप्ताह पर फ्रेंड? 2.5 किलोग्राम, मतलब ढाई किलो होता है। कितना? Two point five, five K G, मतलब ढाई किलोग्राम भार होता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गर्भावस्था में गर्भाशय का आकार कितना होता है? कितना होता है गर्भाशय का आकार? लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, ये जो सीरियल दिया जाता है फ्रेंड्स, लंबाई थर्टी टू, ये होता है thirty two into twenty four into twenty two centimetre, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, ये इसका मल्टीप्लाई में ये रेशियो होता है फ्रेंड्स। लंबाई चौड़ाई, गर्भावस्था में गर्भाशय का जो प्रेग्नेंट यूट्रस होता है उसका आकार कितना होता है? लंबाई चौड़ाई पहले होता है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, मतलब बत्तीस इंटू चौबीस इंटू बाईस सेंटीमीटर, ये होता है फ्रेंड्स उसका आकार। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बच्चे को जन्म दे चुकी स्त्री में दूध निकालने के लिए प्राकृतिक मात्रा में, प्राकृतिक मात्रा कितनी होती है लगभग फ्रेंड्स? जो बच्चे को जन्म दे चुकी होती है स्त्री फ्रेंड्स, वो कितना दूध निकाल सकती है? चार सौ एम एल से पाँच सौ पचास एम एल प्रतिदिन, चार सौ एम एल से पाँच सौ पचास एम एल प्रतिदिन, इसका मतलब आधा लीटर के आसपास लगभग। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा प्लेसेंटा का नॉर्मल भार कितना होता है? क्वेश्चन कई बार पूछा गया एग्जाम में, प्लेसेंटा का नॉर्मल भार कितना होता है फ्रेंड्स? पाँच सौ ग्राम होता है। प्लेसेंटा का नॉर्मल भार कितना होता है? पाँच सौ ग्राम। और जो इसकी प्लेसेंटा की लंबाई होती है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्लेसेंटा की जो नॉर्मल लंबाई होती है वो कितनी होती है? बाईस सेंटीमीटर, ट्वेंटी टू सेंटीमीटर्स होती है।
सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, महिला की स्थायी नसबंदी को क्या कहते हैं? कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। महिला की जो नसबंदी कर दी जाती है उसको क्या कहते हैं? ट्यूबेक्टोमी कहते हैं। और जो पुरुषों की नसबंदी कर दी जाती है फ्रेंड्स उसको वैसेक्टोमी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पुरुषों की नसबंदी को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? वैसेक्टोमी कहते हैं। इसमें क्या होता है, शुक्राणु से जो शुक्राणु निकलते हैं उस नली को क्या किया जाता है? बांध दिया जाता है। उस नली को काट के क्या किया जाता है? बांध दिया जाता है। ये पुरुषों की नसबंदी को वैसेक्टोमी और स्त्रियों की नसबंदी को ट्यूबेक्टोमी कहते हैं। सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलेरिया का कारण क्या होता है फ्रेंड्स? पैरासाइट होता है, प्रोटोजोआ इसे कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोटोजोआ या परजीवी कहते हैं मलेरिया का। इसमें क्या होता है, कौन सा परजीवी होता है? प्लाज्मोडियम परजीवी होता है। मलेरिया फ्रेंड मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से हो जाता है। फीमेल एनाफिलीज मच्छर के काटने से परजीवी, परजीवी इस पे होता है प्लाज्मोडियम। परजीवी मलेरिया का कारण क्या होता है? परजीवी होता है। और वो परजीवी कौन सा होता है? वो प्लाज्मोडियम परजीवी होता है। और मलेरिया फ्रेंड्स किसके काटने से हो जाता है? मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से या फीमेल एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया रोग हो जाता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शिशु के स्तनपान छुड़ाने को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? वीनिंग कहते हैं। वीनिंग मतलब होता है शिशु के जो स्तनपान दूध पिलाने को क्या कहते हैं, छूट जाता है उसको, उसको क्या कहते हैं? वीनिंग कहते हैं। हिंदी में अनुप्रशासन कहते हैं इसे, हिंदी में अनुप्रशासन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू, पेलेग्रा बीमारी किसकी कमी के कारण हो जाती है फ्रेंड्स? पेलेग्रा बीमारी निकोटिनिक एसिड के कारण हो जाती है। इसको कहते हैं निकोटिनिक निकोटिनिक अम्ल कहते हैं, या विटामिन बी फाइव की कमी से पेलेग्रा रोग हो जाता है। इसको विटामिन बी फाइव का ये रासायनिक नाम लिखा हुआ है फ्रेंड, निकोटिनिक एसिड या निकोटिनिक अम्ल। विटामिन बी फाइव की कमी से पेलेग्रा बीमारी हो जाती है फ्रेंड्स। या पेलेग्रा बीमारी किसकी कमी के कारण हो जाती है? निकोटिनिक एसिड के कारण हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वसा में घुलनशील विटामिन फ्रेंड्स कौन कौन से होते हैं? कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। वसा में जो घुलनशील विटामिन होते हैं A D A comma D comma E comma K, ये चार विटामिन फैट में घुलनशील होते हैं friends. A D E K fat में सॉल्यूबल विटामिन कौन कौन से होते हैं? ए डी ई के। और जो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जल में घुलनशील वाटर सॉल्यूबल विटामिन कौन कौन से होते हैं? B comma C comma P, P नया विटामिन ऐड किया गया फ्रेंड्स, बी सी कहेंगे। ये पिछले एग्जाम में आ चुका है एएनएम के। जल में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? B comma C comma P. सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा friends twenty five question number, O R S का पूरा नाम क्या है फ्रेंड्स? ओ आर एस का पूरा नाम क्या है? Oral rehydration solution. Oral rehydration solution, इसका मतलब जब फ्रेंड्स डिहाइड्रेशन हो जाता है, डिहाइड्रेशन का मतलब होता है जल की कमी हो जाना शरीर में या डायरिया हो जाता है, तब फ्रेंड्स ओ आर एस का घोल पिलाया जाता है, तब ओ आर एस का घोल पिलाया जाता है। ओ आर एस का फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन। जब डिहाइड्रेशन मतलब जल की कमी हो जाती है, इसे हिंदी में कहते हैं निर्जलीकरण। जब निर्जलीकरण हो जाता है तब ओ आर एस का घोल पिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर twenty six, vitamin B one का रासायनिक नाम क्या है? ये आर्मी Nursing में पूछा गया था, आर्मी Nursing में क्वेश्चन क्या है? थायमीन है। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमीन है।
सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड्स? ये 2018 में क्वेश्चन आ चुका है ANM GNM exams में फ्रेंड्स। एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बिक अम्ल, एसिड मतलब होता है अम्ल। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड फ्रेंड्स। और विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है फ्रेंड्स? स्कर्वी हो जाती है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी बीमारी हो जाती है। और फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, विटामिन सी सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है, कौन से वो इसके प्राकृतिक स्रोत हैं? तो विटामिन सी फ्रेंड्स खट्टे फलों में पाया जाता है, ताज़े खट्टे फलों में या हरे फलों में, जैसे कहा जाए जो भी खट्टे फल होते हैं जैसे मौसमी, संतरा, आंवला, आंवला में और अमरूद में सबसे ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। और विटामिन सी की कमी से फ्रेंड्स स्कर्वी रोग हो जाता है। और विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड्स? एस्कॉर्बिक एसिड। उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा friends question number 28, vitamin B twelve का रासायनिक नाम है क्या है? विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम फ्रेंड्स क्या है? साइनोकोबालामिन। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड्स? साइनोकोबालामिन। और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से फ्रेंड्स शरीर में कौन सी बीमारी हो जाती है? इनीमिया हो जाती है। क्या? एनीमिया। एनीमिया को फ्रेंड्स हिंदी में कहते हैं रक्त अल्पता, मतलब खून की कमी हो जाती है, रक्त अल्पता। और फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि एग्जाम में कि विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सा तत्व पाया जाता है या साइनोकोबालामिन में कौन सा तत्व पाया जाता है फ्रेंड्स? कोबाल्ट पाया जाता है। क्या? कोबाल्ट पाया जाता है। इसका सिंबल होता है सी ओ, कोबाल्ट। कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सा तत्व पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है इंसुलिन में कौन सा तत्व पाया जाता है फ्रेंड्स? इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है फ्रेंड्स। और इंसुलिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? जेडन, इसको जिंक कहते हैं। इंसुलिन में फ्रेंड्स जिंक तत्व पाया जाता है। ये क्वेश्चन दोनों पूछे जा चुके हैं एग्जाम में कई बार और ऐसे क्वेश्चन बार बार आते हैं। वो हमने सभी क्वेश्चन सेलेक्ट किए जो एग्जाम में पूछे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend question number thirty, vitamin B seven का रासायनिक नाम क्या है friends? Biotin. Vitamin B seven का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड्स? बायोटिन। ये फ्रेंड्स जो चॉकलेट हम लोग खाते हैं ना उस पर पाया जाता है विटामिन सी। और ये जिसके बाल झड़ते हैं उसके लिए विटामिन आवश्यक होता है vitamin B seven. Vitamin B seven की कमी से क्या होता है? बाल झड़ने लगते हैं। इसलिए आपको क्या है, आपको प्रचुर मात्रा में इनफ आपको विटामिन बी सेवन लेना चाहिए। इसका मतलब बायोटिन का सेवन करना चाहिए। और भी इसके कई स्रोत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड्स? क्या है? कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल। फ्रेंड्स विटामिन डी का जो प्राकृतिक स्रोत है वो है सूर्य के किरणें। और विटामिन डी फ्रेंड्स किसी भी सब्जी में नहीं पाया जाता। विटामिन डी जो होता है फ्रेंड्स किसी भी सब्जी में नहीं पाया जाता। इसका प्राकृतिक स्रोत सूर्य के किरणें और अंडे में विटामिन डी बहुत प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अंडे में, एग्स में विटामिन डी बहुत प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और विटामिन डी की कमी से फ्रेंड्स बच्चे की जो हड्डियाँ होती हैं वो टेढ़ी हो जाती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अस्पताल का जो कचरा निष्का निष्कासित करने का सबसे उपयुक्त उपाय क्या है? अस्पताल का जो कचरा होता है उसको क्या कहते हैं? जब उसको निष्कासित मतलब निकाला जाता है, हटाया जाता है या फेंका जाता है, उसको इंसिनरेशन कहते हैं। इंसिनरेशन का मतलब होता है प्लास्टिक, वहाँ का जो हॉस्पिटल का कचरा होगा उसको जला दिया जाएगा, उस प्रोसेस को कहते हैं इंसिनरेशन प्रोसेस। इंसिनरेशन इसका मतलब होता है जलाना। अस्पताल का कचरा निष्कासित करने का सबसे उपयुक्त तरीका इंसिनरेशन या जलाना। सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है PCS एग्जाम में, ऑफिसर्स रैंक में, मेडिकल से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा थर्टी थ्री, डिलीवरी के दौरान मां की देखभाल करने को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? यहाँ पर लिख लेना, डिलीवरी के दौरान मां की देखभाल करने को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? उसको कहते हैं इंट्रानेटल केयर। इंट्रानेटल देखभाल क्या कहते हैं? इंट्रानेटल केयर कहते हैं इसको। हिंदी इंग्लिश दोनों में देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी फोर, हाइड्रोफोबिया किसका लक्षण है फ्रेंड्स? किसका है? रेबीज का लक्षण है। हाइड्रोफोबिया कुत्ते के काटने, बिल्ली के काटने से, बंदर के काटने से हो जाता है। हाइड्रोफोबिया का मतलब होता है फ्रेंड, हाइड्रो मतलब होता है जल, फोबिया मतलब होता है डरना। क्या कहते हैं, जो बच, जो लोग क्या होता है, जल से उनको डर लगता है, जिनको रेबीज बीमारी मतलब रेबीज वायरस जिसके अंदर इंजेक्ट हो जाता है, वो क्या करते हैं बच, वो लोग क्या करते हैं, जल से बहुत डरते हैं, नहाने से या समुद्र किनारे या तालाब से या नहर के पास जाने से बहुत डरते हैं, मोस्टली ऐसा देखा जाता है फ्रेंड्स। तो हाइड्रोफोबिया जो ये किसके द्वारा होता है? कुत्ते जब काट लेते हैं तो रेबीज वायरस छोड़ देते हैं, या बिल्ली काट ले या बंदर काट लेते हैं तो रेबीज वायरस छोड़ देते हैं, और हाइड्रोफोबिया का ये लक्षण है। उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कैल्शियम का उपयुक्त स्रोत फ्रेंड्स क्या है? ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन ए मीट है, ऑप्शन बी सब्जी, ऑप्शन सी फल, ऑप्शन डी दूध। कैल्शियम जो फ्रेंड्स सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है वो दूध में पाया जाता है, उस पर टू परसेंट पाया जाता है। कितना? दो परसेंट पाया जाता है एक लीटर दूध में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉप्लिक स्पॉट किसमें देखा जाता है? किसमें देखा जाता है फ्रेंड्स? खसरे में। इसको इंग्लिश में मीजलेस कहते हैं, कॉप्लिक स्पॉट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, डीपीटी का टीका किस विधि से दिया जाता है? किस विधि दिया जाता है? आईएम रूट से दिया जाता है, आईएम विधि से। इसको कहते हैं इन, आईएम का फुल फॉर्म होता है इंट्रामेस्कुलर रूट। इंट्रामेस्कुलर रूट का मतलब होता है कि ये मैस्कुलर में लगाया जाता है। डीपीटी का जो टीका लगाया जाता है वो मैस्कुलर में लगाया जाता है। आईएम रूट का मतलब होता है मैस्कुलर में लगाया जाता है, ध्यान दें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी एट, मलेरिया कारक का जीवाणु, मलेरिया कारक का जीवाणु नहीं होना चाहिए यहाँ पर फ्रेंड्स, परजीवी होना चाहिए। मलेरिया कारक का जो परजीवी होता है वो कौन सा होता है फ्रेंड्स? प्लाज्मोडियम होता है। प्लाज्मोडियम एक परजीवी होता है, ये प्रोटोजोआ होता है फ्रेंड्स। ये मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से हो जाता है।
ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार एग्जाम में। मलेरिया कारक का जो परजीवी होता है वो क्या होता है? प्लाज्मोडियम होता है, प्लाज्मोडियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 39, क्वेश्चन 39 है हमारा फ्रेंड्स, शिशु के पोषण के उपयुक्त सूचक, सूचक कौन सा होता है? जब शिशु जब फ्रेंड्स जन्म लेता है तो कब बताते हैं कि वो उपयुक्त सूचक है, मतलब अच्छा स्वस्थ है उसका या ठीक है वो, तो उसकी लंबाई को देखकर या वजन को देखकर या आवश्यक आंकड़े देखकर या इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स उसका क्या देखा जाता है? वेट देखा जाता है। क्या? वेट देखा जाता है, भार देखा जाता है, वजन देखा जाता है उसका friends, option B. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 40, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। समाज की प्राथमिक इकाई क्या होती है फ्रेंड्स? क्या होती है? परिवार होती है समाज की प्राथमिक इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानी का शुद्धिकरण करने के लिए किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? ये रासायनिक पदार्थ होता है bleaching powder, C A O C L two कहते हैं इसी को friends, C A O C L two, C A O C L two, इसको रासायनिक calcium oxychloride, calcium oxychloride, C A O C L two, calcium oxychloride इसका रासायनिक नाम होता है फ्रेंड्स। इससे क्या किया जाता है? पानी को शुद्ध किया जाता है ब्लीचिंग पाउडर से। और पानी को जो शुद्ध करने की एक क्रिया और होती है, क्लोरीन डाल के शुद्ध किया जाता है। जब लोग स्विमिंग तालाब में नहाने जाते हैं उस पर क्या होता है, क्लोरीन के टैबलेट डाल दिए जाते हैं, जो गंदगी होती है उसकी तलहटी में बैठ जाती है फ्रेंड्स, सरफेस पर बैठ जाती है और पानी बहुत शुद्ध नजर आता है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह कम्युनिकेबल बीमारी कौन सा जिसका भारत में उन्मूलन हो सका है, मतलब खत्म हो चुकी है बीमारी पूरी तरह से, वो भारत में बीमारी कौन सी जो अब जिसके लक्षण नहीं मिलते, अब वो रोगी देखने में स्मॉल पॉक्स, ये पूरी तरह से खत्म हो चुके हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक टेस्ट किसके निदान में किया जाता है? सिक टेस्ट किसकी जांच करने में किया, मतलब निदान के लिए किया जाता है, किसकी जांच के लिए किया जाता है? डिप्थीरिया की जांच की जाती है फ्रेंड्स। किसकी? डिप्थीरिया की, ये एक गले की बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फोर्टी फोर, ग्रामीण क्षेत्र में कूड़े के निष्कासन का उपयुक्त तरीका क्या है फ्रेंड्स? क्या है? कंपोस्टिंग है। कंपोस्टिंग ग्रामीण क्षेत्रों में क्या है? कंपोस्टिंग। अभी मैंने बताया था हॉस्पिटल में जो हॉस्पिटल का जो कचरा निकलता है उसको निष्कासित करने का तरीका क्या है? इंसिनरेशन, मतलब जलाना। इंसिनरेशन उस प्रोसेस कहते हैं, इंग्लिश में याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 45, निम्नलिखित में से कौन सा एक किल्ड टीका है फ्रेंड्स? किल्ड टीका फ्रेंड्स कौन सा कहलाता है? किल्ड टीका फ्रेंड्स कौन सा होता है? किल्ड निम्नलिखित में से कौन सा है किल्ड टीका? कौन सा है friends? Typhoid, option C killed टीका के नाम से जाना जाता है। कौन सा? टाइफाइड जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 46, पानी की अस्थायी कठोरता का कारण क्या होता है फ्रेंड्स? कार्बोनेट होता है। इसमें क्या होता है, पानी का जो अस्थायी कठोरता मतलब जिसको उबाल कर दूर किया जाता है। एक क्वेश्चन आता है, पानी की अस्थायी कठोरता कैसे दूर की जा सकती है, आ, कैसे दूर करें? इसको उबाल कर। इसकी जो कठोरता का कारण होता है उसमें क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम कार्बोनेट के इस पर क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं। इस वजह से पानी की अस्थायी कठोरता होती है। और इसको कैसे दूर किया जा सकता है? इसको उबाल कर दूर किया जा सकता है, पानी को शुद्ध किया जा सकता है उबाल कर। ये पानी की अस्थायी कठोरता दूर कर दूर करने के लिए आवश्यक है कि आपको क्या करना होगा, पानी को उबालना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स Question number forty seven, ICSD कार्यक्रम के तहत कितनी प्रत्येक जनसंख्या के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं कार्यकर्ता होती हैं फ्रेंड्स? एक हज़ार जनसंख्या पर एक एक हज़ार जनसंख्या पर क्या होती है? आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं होती हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता होती हैं एक हज़ार की जनसंख्या पर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्टी एट, बड़ी जनसंख्या को प्रभावित करने वाले एपिडेमिक को क्या कहते हैं? जब बड़ी जनसंख्या में फ्रेंड्स बीमारी फैल जाती है उसको क्या कहते हैं? पेंडेमिक कहते हैं। जिस तरह कोरोना फैल गया फ्रेंड्स, इसको क्या कहेंगे? पेंडेमिक कहेंगे, महामारी से कहते हैं। जब बहुत बड़े क्षेत्र में बीमारी फैल जाती है तो उसे क्या कहते हैं? पेंडेमिक। इसे क्या कहते हैं? महामारी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, कौन सा रोग दूषित पानी व दूषित भोजन के द्वारा होता है? कौन सा रोग दूषित पानी व दूषित भोजन के द्वारा होता है? कौन सा? पोलियो होता है फ्रेंड्स। पोलियो क्या होता है? दूषित पानी और दूषित भोजन खाने पीने से पोलियो रोग हो जाता है फ्रेंड्स। पोलियो में क्या होता है? जो बच्चों की हड्डियाँ होती हैं फ्रेंड्स वो टेढ़ी हो जाती हैं, पैर या हाथ की हड्डियाँ क्या होती हैं? टेढ़ी हो जाती हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कितने बेड होते हैं फ्रेंड्स? सामुदायिक जो स्वास्थ्य केंद्र होता है उसमें कितने बेड होते हैं? तीस, थर्टी बेड होते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, पीने के पानी में उपस्थित वह कौन सा रसायन है जो दांतों को चितकबरा बना देता है? फ्रेंड्स अगर पानी में फ्लोराइड की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो दांत क्या होते हैं? चितकबरे हो जाते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन का आंसर क्या है? फ्लोराइड। पानी में, पीने के पानी में उपस्थित वह रसायन कौन सा है जो दांतों को चितकबरा बना देता है? अगर आवश्यकता से अधिक हो जाता है तो दांत क्या होते हैं? चितकबरे हो जाते हैं। वो किसके कारण हो जाते हैं? जब किसकी अधिकता हो जाती है? फ्लोराइड की अधिकता हो जाती है फ्रेंड्स। देखा होगा किसी किसी के दांत क्या होते हैं? चितकबरे होते हैं। इसका मतलब फ्लोराइड की अधिकता वहाँ उस एरिए, उस जल में बहुत ज़्यादा है, उसको क्या है, इसको त्यागना चाहिए, उसको उबाल कर पीना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई थी फ्रेंड्स? उन्नीस सौ अड़तालीस में, नाइनटीन फोर्टी एट में हुई थी, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी फ्रेंड्स। इसीलिए विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है फ्रेंड्स। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को मनाया जाता है फ्रेंड्स। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, एड्स दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? एक दिसंबर को मनाया जाता है। एड्स दिवस कब कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? एक दिसंबर को मनाया जाता है। और एक क्वेश्चन बहुत पूछा गया एग्जाम में, डायबिटीज दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? चौदह नवंबर को डायबिटीज दिवस मनाया जाता है। या मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को मनाया जाता है। और एक क्वेश्चन और ज़्यादा पूछा जाता है, कुष्ठ निवारण दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? कुष्ठ निवारण दिवस थर्टी वन जनवरी को मनाया जाता है। थर्टी वन जनवरी को कुष्ठ निवारण दिवस मनाया जाता है। और अगला हमारा जो दिवस है पूछा जाता है कि विश्व तपेदिक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व तपेदिक दिवस फ्रेंड्स चौबीस मार्च को मनाया जाता है। विश्व तपेदिक दिवस चौबीस मार्च को मनाया जाता है। यही आपसे रिलेटेड जो पूछेगा तो यही दिवस आते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो मुख्यालय वो कहाँ है फ्रेंड्स? जिनेवा। जिनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है। ये यूरोपियन कंट्री है फ्रेंड्स। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में। ये स्वास्थ्य से रिलेटेड है, इसलिए ये संगठन आप याद रखें। डब्ल्यू एच ओ इसे कहते हैं। W H O, W H O full form होता है world health organisation, world health organisation. और डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में है फ्रेंड्स। इसकी स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। और सात अप्रैल को क्या मनाया जाता है फ्रेंड्स? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा क्वेश्चन सारे, सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स 54, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 1946 में हुई थी। कब हुई थी? 1946 में हुई थी फ्रेंड्स। यूनिसेफ का जो मुख्यालय है फ्रेंड्स वो पेरिस में है। कहाँ है? पेरिस में फ्रेंड्स। यूनिसेफ का जो मुख्यालय है फ्रेंड्स, यूनिसेफ का वो पेरिस में है मुख्यालय। ये बच्चों की देखरेख, उनकी देखभाल से संबंधित एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसका यूएनओ का फ्रेंड्स। यूनिसेफ का मुख्यालय फ्रेंड्स पेरिस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 55, एड्स का पूरा नाम क्या है? एग्जाम में कई बार पूछा गया है friends, acquired immuno deficiency syndrome. क्या नाम है? Acquired immuno deficiency syndrome, very important. ऐसे ही फुल फॉर्म पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में फ्रेंड्स। एचआईवी का पूरा नाम क्या है friends? Human immuno deficiency virus. Human S से ह्यूमन, आई से immuno deficiency virus, human immuno deficiency virus. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 57, डीपीटी का पूरा नाम क्या है? डीपीटी का फ्रेंड पूरा नाम क्या है? डी से डिप्थीरिया, पी से पर्ट्यूसिस, टी से tetanus. Diphtheria pertussis tetanus, diphtheria pertussis tetanus. सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जरूरी क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में और सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बीसीजी का पूरा नाम क्या है? बीसीजी का फ्रेंड्स पूरा नाम है बेसिली कैलमिटी ग्यूरिन। कभी कभी एग्जाम में इस तरह पूछा जाता है बीसीजी में जी का तात्पर्य क्या है फ्रेंड्स? क्या है जी का तात्पर्य? ग्यूरिन। और कभी ऐसे भी पूछा जाता है क्वेश्चन कि बीसीजी में सी का तात्पर्य क्या है? सी का मतलब क्या है फ्रेंड्स? कैलमिटी है। इसलिए आपको ये तीनों वर्ड बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, bacilli Calmette Guerin. Next question से फ्रेंड्स हमारा 59, और डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या है फ्रेंड? World health organisation. क्या अभी मैंने बताया था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी फ्रेंड्स? 1948 को हुई थी। कब हुई थी? 1948 को। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में है। जिनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 60, डॉट्स का पूरा नाम क्या है फ्रेंड्स? डॉट्स का पूरा नाम है directly observed treatment short course. DOTS का कई बार एग्जाम में पूछा गया है। डॉट्स का जो पूरा नाम होता है वो क्या है फ्रेंड्स? ये टीबी बीमारी से संबंधित होती है friends. Directly observed treatment short course, ये पूरा नाम है, आप ध्यान रखिए इसको। Directly observed treatment short course. इसका जो पॉइंट है या टीबी डॉट्स नाम से भी जाना जाता है, टीबी डॉट्स के नाम से भी जाना जाता है। ये डॉट थेरेपी टीबी रोग में दी जाती है।
डॉट थेरेपी कब दी जाती है? टीबी के रोग में दी जाती है फ्रेंड्स, टीबी रोग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी वन, कोल्ड चेन में तापमान कितने से कितने डिग्री तक रखा जाता है फ्रेंड्स? कितने से कितने डिग्री तक? माइनस बीस डिग्री से माइनस आठ डिग्री सेल्सियस तक। माइनस बीस डिग्री सेल्सियस से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस से माइनस आठ डिग्री सेल्सियस तक फ्रेंड्स रखा जाता है। किस पे? कोल्ड चेन में, जहाँ पर ये सारी दवाइयाँ जो भी फ्रेंड्स हॉट होती हैं उनको रखा जाता है फ्रेंड्स कोल्ड चेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमटीपी का पूरा नाम क्या है? क्या पूरा नाम है friend? Medical termination of pregnancy, medical termination of pregnancy. सभी महत्वपूर्ण और जितने भी फ्रेंड्स फुल फॉर्म है हमने उनको कवर किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वाशियोरकर बीमारी जो होती है किसकी कमी के कारण हो जाती है फ्रेंड्स? प्रोटीन की कमी के कारण हो जाती है। क्वाशियोरकर एक बीमारी होती है फ्रेंड जो प्रोटीन की कमी के कारण हो जाती है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, PCS एग्जाम में भी पूछा जा चुका है क्वेश्चन ये। क्वाशियोरकर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है फ्रेंड्स? प्रोटीन की कमी के कारण। जब पूछा जाए प्रोटीन और प्लस कार्बोहाइड्रेट की कमी के कारण कौन सी बीमारी हो जाती है फ्रेंड, तो उसको मरास्मस बीमारी कहते हैं। कौन सी बीमारी? मरास्मस। जब प्रोटीन की कमी से पूछा जाए तब प्रोटीन की कमी से केवल क्वाशियोरकर बीमारी हो जाती है बच्चों में। और जब पूछा जाए प्रोटीन प्लस कैलोरी या कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट या कैलोरी की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है, जब दोनों दिया जाए प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है, तो फ्रेंड्स मरास्मस बीमारी हो जाती है। कौन सी? मरास्मस बीमारी। उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा है विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है फ्रेंड्स? स्कर्वी हो जाता है। विटामिन सी इसमें क्या होता है, मसूड़े फ्रेंड्स गलने लगते हैं, सड़ने लगते हैं और बदबू आने लगती है। जिनके विटामिन सी की कमी होती है और उनके दांत क्या होते हैं, हिलने लगते हैं फ्रेंड्स। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है फ्रेंड्स। और विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है फ्रेंड्स वो क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। पिछले एग्जाम में पूछा गया है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है फ्रेंड्स या वैज्ञानिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा सिक्सटी फाइव, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में कितने बिस्तर होते हैं या कितने बेड होते हैं? कितने होते हैं प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में? छः बेड होते हैं फ्रेंड्स। कितने? छः बेड, सिक्स बेड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको राइट डाउन कर ले, लिख ले, याद करें, वीडियो को कई बार देखें। उम्मीद है आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में कितनी जनसंख्या कवर करता है? कितनी? तीस हज़ार जनसंख्या कवर करता है। एक प्राथमिक जो स्वास्थ्य केंद्र बनाया जाता है फ्रेंड्स वो उसमें कितनी जनसंख्या को कवर करता है? वो तीस हज़ार जनसंख्या को कवर करता है, थर्टी थाउजेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, एक उप केंद्र कितनी जनसंख्या कवर करता है फ्रेंड्स? यहाँ पर लिख लेना, कवर करता है कितनी जनसंख्या को वो कवर करता है फ्रेंड्स, वो तीन हज़ार से पाँच हज़ार जनसंख्या को कवर करता है। एक उप केंद्र जो होगा फ्रेंड्स वो तीन हज़ार से पाँच हज़ार जनसंख्या को कवर करेगा। ये सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा सिक्सटी एट, एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कितनी जनसंख्या पर होता है या कितनी जनसंख्या कवर करता है फ्रेंड्स? ये अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार तक। एक सामुदायिक जो स्वास्थ्य केंद्र होता है वो कितनी जनसंख्या को कवर करता है? अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार जनसंख्या को कवर करता है।
सभी क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में पूछे जाएंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसलिए सभी क्वेश्चन अच्छे से पढ़ें, अच्छे से याद करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घेंघा रोग किसकी कमी के कारण हो जाता है फ्रेंड्स? यहाँ पर लिख लेना, घेंघा रोग किसकी कमी के कारण हो जाता है फ्रेंड्स, किसकी? आयोडीन की कमी के कारण हो जाता है फ्रेंड्स। आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है फ्रेंड्स। और आयोडीन जो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा होता है, एक आयोडीन नमक आता है जो समुद्र से प्राप्त किया जाता है। एक पूछा जाता है क्वेश्चन, जो समुद्री वनस्पतियाँ होती हैं इस पर सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है फ्रेंड्स? आयोडीन पाया जाता है, आयोडीन पाया जाता है फ्रेंड्स, क्योंकि नमक भी समुद्र से ही बनाया जाता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, वह कीट जो रोगों, यहाँ पर लिख लेना आप, सॉरी, रोगों को प्रसारित करते हैं उनको क्या कहते हैं फ्रेंड्स? वेक्टर कहते हैं। वे कीट मतलब जैसे कि मच्छर होते हैं, ये क्या करते हैं? रोग को प्रसारित करते हैं, मतलब फैलाते हैं, कम्युनिकेबल करते हैं, समझे? तो वो कौन से, उनको वेक्टर कहते हैं फ्रेंड्स, वेक्टर कहते हैं। यहाँ पर लिखना है वह कीट जो रोगों को प्रसारित कर, रोगों रोगों की रोगों की जगह आप लिख लेना रोगों को जो प्रसारित करते हैं उसको वेक्टर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा फ्रेंड एमएमआर का पूरा नाम क्या है? कई बार पूछा गया एग्जाम में, क्या है? Mumps sorry measles mumps rubella, measles mumps rubella. Next question हमारा है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, गर्भवती महिलाओं के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तत्व बहुत आवश्यक होता है? कौन सा तत्व आवश्यक होता है फ्रेंड्स? उनको आयरन, क्या लोहा, आयरन की टैबलेट उन्हें दी जाती है खाने के लिए, इसलिए गर्भवती महिलाओं को प्रतिदिन अच्छी मात्रा में आयरन की टैबलेट खाते रहना चाहिए और आयरन लेते रहना चाहिए, गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत आवश्यक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ईईजी का संबंध किससे फ्रेंड्स? किससे? मस्तिष्क से। ईईजी से क्या किया जाता है फ्रेंड? मस्तिष्क की जांच की जाती है। ईईजी का जो पूरा नाम होता है friends electro encephalograph, electro encephalograph EEG का पूरा नाम होता है फ्रेंड्स। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार, ये PCS में भी पूछा जा चुका है, जेएनएम में और एम्स एग्जाम में भी पूछा जा चुका है फ्रेंड्स। ईईजी का पूरा नाम क्या है? इलेक्ट्रोइंसोग्राफ, इलेक्ट्रोइंसोग्राफ, इससे क्या किया जाता है? मस्तिष्क की जांच की जाती है फ्रेंड्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा friends question number seventy four, question number seventy four, ECG का पूरा नाम क्या है फ्रेंड? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। इसका पूछा गया है क्वेश्चन कि ईसीजी का पूरा नाम क्या होता है फ्रेंड? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ होता है। और ईसीजी का जो संबंध होता है फ्रेंड किस बीमारी से होता है? हृदय। ईसीजी से क्या किया जाता है फ्रेंड? हृदय की जाँच की जाती है, हार्ट की जाँच की जाती है। सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये सभी क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ईओजी का संबंध किससे फ्रेंड्स? आंख से। इलेक्ट्रो ऑक्यूलोग्राफ, इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो ऑक्यूलोग्राफ। ऑक्यूलो मतलब क्या है? ऑक्यूलर मतलब आंख होती है फ्रेंड्स। इलेक्ट्रो ऑक्यूलर ग्राफ फ्रेंड्स आंख से संबंधित है फ्रेंड्स। सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा है ईएमजी का संबंध किससे है या ईएमजी से क्या किया जाता है फ्रेंड्स? मांसपेशियों की जांच की जाती है। ईएमजी से फ्रेंड्स क्या किया जाता है? मांसपेशियों की जांच की जाती है। इलेक्ट्रोमस्कुलर ग्राफ, इसको कहते हैं इलेक्ट्रोमस्कुलर ग्राफ फ्रेंड्स। क्या किया जाता है? मांसपेशियों की जांच की जाती है। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। अभी हमारे फ्रेंड्स सिक्स वीडियो और आएंगे जिसमें ANM GNM के हम सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं और आने वाले परीक्षा में जरूर पूछे जाएंगे, और वो सारे क्वेश्चन हम सिलेक्ट करेंगे फ्रेंड्स। और टेस्ट सीरीज भी शुरू करेंगे ANM GNM AIIMS और बीएससी Nursing से रिलेटेड एम्स एग्जाम जो होगा फ्रेंड्स दिल्ली के लिए और सभी स्टेट से फ्रेंड्स, उस पर हम ये वीडियो में सारे क्वेश्चन कवर करेंगे, जिस प्रकार पेपर बनता है, और टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगला वीडियो पाने के लिए, नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए फ्रेंड्स हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें फ्रेंड्स। वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में एक बार बताएं फ्रेंड्स। Thanks for watching.